नमस्कार दोस्तों, welcome back to Legal Affairs by StudyIQ Judiciary, right. So आज जो है हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट करेंगे, that is Anbazhagan vs State. अब ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, लेटेस्ट जजमेंट है और बहुत ही प्यारी जजमेंट है, very beautiful judgment है, specially on the topics of section 299, 300 and 304 of IPC, यानी कि murder and culpable homicide not amounting to murder. इसमें बहुत अच्छी जजमेंट है, बहुत प्यारी जजमेंट है। इस जजमेंट के बेसिस पे आप जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं कोई भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन, स्पेशली, स्पेशली आपका दिल्ली Judiciary में, अ, या फिर किसी भी Judiciary में जहाँ पर आपको जो है सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन आता है, ऐसे टाइप क्वेश्चन आता है, Judgement Writing क्वेश्चन आता है, तो बहुत ही, अ, अच्छी है और कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए तो बहुत अच्छी जजमेंट है ही, राइट। सो जजमेंट के फैक्ट्स बताने से पहले आपको हल्का सा बैकग्राउंड मुझे देना पड़ेगा, अ, with respect to section 299 and 304। देखिए, अ, और हम पूरे सेक्शंस नहीं पढ़ रहे हैं 299, 300 और 304, हम सिर्फ इस जजमेंट के पर्सपेक्टिव से जितना आपका बैकग्राउंड होना चाहिए उतना पढ़ रहे हैं, राइट। सो देखिए सेक्शन 299 क्या कहता है। 299 डिफाइंस culpable homicide और इसमें तीन पार्ट है, तीन सिचुएशंस को ये कहता है कि ये तीनों सिचुएशन जो हैं culpable homicide मानी जाएँगी, राइट। तीनों सिचुएशन, अ, culpable homicide मानी जाएँगी। अब देखिए सेक्शन 299 में कहीं पे भी ये नहीं लिखा है कि culpable homicide not amounting to murder है। ये, ये culpable homicide not amounting to murder की डेफिनेशन नहीं है, सिर्फ culpable homicide की डेफिनेशन है, ठीक है। अब देखिए culpable homicide क्या होता है। So first point is whoever causes death by doing an act with the intention of causing death. तो आप किसी को मारने की इंटेंशन से, आ, मार देते हैं, और with the intention of causing such bodily injury as is likely to cause death, या फिर आप किसी को ऐसी चोट पहुँचा देते हैं, जानबूझ के ऐसी चोट पहुँचा देते हैं जिससे वो मर जाएगा, और with the knowledge that he is likely, uh, by such act to cause death. तो तीसरे में देखिए क्या है, इस जानकारी के साथ, इस जानकारी के साथ आप उसको चोट पहुंचाते हैं जिससे वो मर जाएगा। नाउ जो ये मैंने तीन चीजें, अ, हाईलाइट करी हैं, ये, ये इंपॉर्टेंट है। सो पहले, पहले पार्ट को मैं बोल रहा हूँ 299 फर्स्टली, दूसरे को सेकेंडली और थ-, तीसरे को थर्डली, ताकि हम डिस्टिंक्शन डिराइव कर सके। देखिए, आ, हर क्रिमिनल, आ, जनरली जो क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं, जनरली जो क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं उसमें you need to prove two things. आपको दो चीजें प्रूव करनी है। First you have to prove mens actus reus, दूसरा you have to prove mens rea. So actus reus is your guilty act, your guilty act, और mens rea is your guilty mind, guilty mind. So actus reus का मतलब तो हो गया सेक्शन 299 में किसी को मारना या चोट पहुंचाना। जो मेंस रिया है यानी गिल्टी माइंड है, which is also known as the state of mind, यह आपके दिमाग के उस, उस टाइम की अवस्था है, उस टाइम पे आपकी, अ, दिमाग की अवस्था है। तो सेक्शन 299 दो टाइप की स्टेट ऑफ माइंड की बात करता है। पहले और दूसरे क्लोज में वो इंटेंशन की बात करता है और तीसरी सिचुएशन में वो नॉलेज की बात करता है। Now this is very important. So पहले, पहले में फर्स्ट सिचुएशन में और दूसरी सिचुएशन में एक गिल्टी इंटेंशन है और तीसरी सिचुएशन में गिल्टी नॉलेज है। तीसरी सिचुएशन में गिल्टी नॉलेज है। अब देखिए अगेन इंटेंशन और नॉलेज दोनों ही स्टेट ऑफ माइंड है और ये, अ, जो भी एक्यूज्ड है उसके दिमाग की उस टाइम की अवस्था है, उसका डायरेक्ट कोई भी एविडेंस नहीं है, उसका कोई भी डायरेक्ट एविडेंस नहीं हो सकता। डायरेक्ट एविडेंस तो अक्यूज्ड खुद ही है जो बताएगा कि उस टाइम पे मैं क्या सोच रहा था, राइट। आ, तो इसका कोई भी डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, तो इसको जो है इसके सर्कमस्टांशियल एविडेंस के बेसिस पे हम इन्फ्रेंस ड्रॉ करते हैं कि उस टाइम पर एक्यूज्ड की क्या मानसिक अवस्था रही होगी, राइट। ये पॉइंट क्लियर है। But the important thing is कि ये डिस्टिंक्शन में आपको पता कैसे चलेगा कि इंटेंशन है या नॉलेज है, इंटेंशन है या नॉलेज है। अब देखिए इसका कोई भी एक सेट पैमाना नहीं है, ये बहुत ही सर्कमस्टांसेस को देख करके आपको, अ, इन्फरेंस ड्रॉ करना पड़ता है। मोटा-मोटी जो लैंग्वेज में अगर डिफरेंस अगर आप जानना चाहते हैं, लैंग्वेज में द डिफरेंस इज कि जो इंटेंशन है, इंटेंशन का मतलब होता है आपकी एम, आपका टारगेट। तो आप जो भी कर रहे हैं उससे डेथ शुड हैपन, डेथ होनी चाहिए। अगर आप इस इंटेंशन से एक्ट कर रहे हैं, इस, इस टारगेट से एक्शन कर रहे हैं, तो आप कहेंगे कि आपकी इंटेंशन थी। तो आप चाहते हैं कि मौत हो जाए, आपने जो भी एक्ट किया है उससे डेथ होनी चाहिए, डेथ शुड हैपन, आप, आप ये चाहते हैं तो हम कहेंगे इंटेंशन है। लेकिन नॉलेज देखिए अब हम कब कब कहेंगे नॉलेज, नॉलेज में हम कहेंगे कि आपने जो किया है आप उसको इमीडिएटली उसको मारने के लिए नहीं कर रहे हैं, बट आपको पता है कि मौत हो जाएगी, डेथ वुड हैपन, और मौत हो सकती है, और द डेथ कुड हैपन।
अगेन ये पता लगाना बहुत ही मुश्किल है और इसके लिए पूरे सर्कमस्टांसेस को, पूरे हालात को आपको देखना है कि उसने मारने के लिए ही मारा था या फिर उसने ऐसी चोट पहुंचाई थी जिससे मौत हो सकती है, और इसकी जानकारी हम मान लेंगे कि ऑब्वियसली अगर आप मार रहे हैं तो आपको जानकारी तो है ही। अगर जानकारी बिल्कुल नहीं है तो फिर तो उस केस में तो सिर्फ एक्सीडेंट वाला ही हो सकता है, right. So both intention and knowledge have to be inferred, उनको इन्फर करना पड़ेगा और इसमें थोड़ी सी फाइन डिस्टिंक्शन है, फाइन डिस्टिंक्शन है, राइट। अब देखिए, अब हम ये क्यों पढ़ रहे हैं सेक्शन 299 में दो तरह की स्टेट ऑफ माइंड है, क्योंकि इसकी रेलेवेंस ये है कि जो पनिशमेंट है, now the punishment of culpable homicide not amounting to murder is under section 304। 304 में पनिशमेंट है और 304 में दो टाइप की पनिशमेंट है depending upon your state of mind. तो अगर 299(1 और 299(2 में आपने ऑफेंस किया है, यानी कि विद द इंटेंशन अगर आपने ऑफेंस किया है, तो आपके ऊपर पैरा 1 लगेगा, पैरा 1 लगेगा। और अगर आपने सिर्फ नॉलेज के साथ, अ, ऑफेंस किया है तो आप पे पैरा 2 लगेगा। और इनमें डिफरेंस क्या है? डिफरेंस देखिए, अ, the quantum of punishment is different. पहली सिचुएशन में आपको लाइफ इंप्रिजनमेंट तक हो सकती है, जबकि दूसरी सिचुएशन में, दूसरी सिचुएशन में मैक्सिमम पनिशमेंट इज 10 साल। So it is very important ये पता लगाना कि भैया 304 के पैरा 1 में ऑफेंस है या पैरा 2 में ऑफेंस है। सो पैरा 1 में ऑफेंस कब होगा? जब 299(1 और 2 इंटेंशन जब पिक्चर में होगी, राइट। और पैरा 2 में कब ऑफेंस होगा? जब 299 क्लोज 3 और नॉलेज के साथ आपने ऑफेंस किया है, राइट। तो ये डिस्टिंक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्योंकि उससे पता चलेगा कि आपको मैक्सिमम पनिशमेंट कितनी मिल सकती है, मैक्सिमम पनिशमेंट कितनी मिल सकती है, राइट। अब देखिए, मैं आपको बताऊंगा इस केस के फैक्ट्स और इस केस की जजमेंट, राइट। देखिए फैक्ट्स कुछ इस हिसाब थे, इस, इस केस के फैक्ट्स कुछ इस हिसाब से हैं कि दो किसान हैं जिनकी ज़मीन है, सो बराबर में उनके खेत हैं, अ, उनके जो फार्म, अ, लैंड्स हैं उनके साइड बाय साइड हैं, और ये किसान नंबर सपोज करिए 1 है, ये किसान नंबर 2 है। अब इनका जो ये रास्ता है, ये रास्ता जो है, इस रास्ते के लिए के लड़ाई है, क्योंकि ये रास्ता जो है दोनों का, अ, दोनों के खेतों तक जाता है। एक दिन क्या हुआ, ये जो भाई साहब किसान हैं, ये अपने किसान की, अ, खेत की खेती करके सारा जो, अ, फार्म प्रोड्यूस है, जो भी उसने खेती करी है, उसको एक गाड़ी में डाला इसने, और इस गाड़ी में ये यहाँ पर चल, चल के इसको मार्केट तक लेके जा रहा है।
अब जो ये किसान नंबर टू है, इसने यहाँ पर आकर के इसके आगे, गाड़ी के आगे वो खड़ा हो गया और झगड़ा करने लग गया। गाड़ी के आगे खड़ा हो गया, ड्राइवर के साथ झगड़ा करने लग गया और उसके साथ भी खड़ा। अब वो जो ऑल्टरेशन है, वो जो छोटा मोटा सा झगड़ा सा है, वो जो झगड़ा है उसमें क्या किया इसने, यानी कि फार्मर नंबर वन ने, जो कि हमारा एक्यूज्ड है, इसने साइड में एक वो खेती करने का टूल था, सम फार्मिंग टूल, वो टूल उठा करके इसके, यानी कि किसान नंबर टू के, यानी कि जो डिसीज्ड है, इसके सर पर मार दिया। तो साइड में एक वो पड़ा हुआ था कुछ फसल काटने का कुछ टूल था, वो टूल उठा करके जो है डिसीज्ड के सर पे मारा और वो जो है हॉस्पिटल में जाकर के वो मर गया। ही डाइड इन हॉस्पिटल। उसके बाद उसको हॉस्पिटल लेके गए और ही डाइड, हॉस्पिटल लेके गए और ही डाइड। तो इसमें देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एक्यूज की मारने की कोई भी इंटेंशन नहीं थी, इंटेंशन थी ही नहीं उसकी मारने की। कम जो, जो मैक्सिमम जो चीज़ थी वो थी नॉलेज, मैक्सिमम जो चीज, जो चीज़ थी वो थी नॉलेज कि भैया शायद शायद इससे मर जाए या इससे मर सकता है, ये नॉलेज तो हम प्रिज्यूम कर लेंगे क्योंकि the moment you hit someone in in his head, आप सर में अगर मार रहे हैं तो नॉलेज तो हमेशा हम प्रिज्यूम कर लेंगे, राइट। और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में कहा कि इसमें केस में this is a simple case of 299 thirdly, 299 thirdly का केस है, यानी कि नॉलेज भी जो है वो सिर्फ इतनी ही है जो 299 के तीसरे पार्ट में पड़ेगी। इसमें section 300, section 300 की यानी कि मर्डर वाली नॉलेज नहीं है, सेक्शन 300 फोर्थली भी जो है, सेक्शन 300 फोर्थली भी मर्डर नॉलेज की बात करता है, तो वो नॉलेज उतनी उतनी ग्रेविटी की नॉलेज है ही नहीं, इसमें छोटी सी नॉलेज है। और देखिए अब 299 और 300 का हम डिफरेंस नहीं कर रहे हैं, राइट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसमें इतनी ही नॉलेज है कि आप 299 थर्डली में ही इस केस को फोल्ड कराओगे, और चूंकि ये 299 थर्डली में है, चूंकि ये 299 थर्डली में फॉल करता है, नॉलेज है, तो जो पनिशमेंट है वो 304, वो जो पनिशमेंट है उसकी सेक्शन 304 पैरा 2 में हो सकती है, यानी कि मैक्सिमम 10 ईयर्स। और ट्रायल कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने उसको पैरा नंबर 1 में पनिशमेंट दे दी थी, that was wrong. तो उसको पनिशमेंट जो है सेक्शन 304 पैरा 2 में मिलनी चाहिए, क्योंकि उसका जो केस है ये culpable homicide का, ये पार्ट 3 में यानी कि नॉलेज और 299 थर्डली में फॉल करता है, right. So that was the decision. लेकिन मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये बहुत ही बहुत ही खूबसूरत जजमेंट है और आपको पूरी पढ़नी चाहिए, पूरी पढ़नी चाहिए। तो देखिए इसमें एक बहुत मज़ेदार बात भी थी कि पार्टीज़ की कंटेंशन ये थी ही नहीं, दोनों ही पार्टीज़ की, जो अपेलेंट थे और जो रिस्पोंडेंट थे यानी कि स्टेट, दोनों में से कोई भी पार्टी इस पॉइंट पे लड़ी नहीं रही थी कि 299 के कौन से पार्ट में 299 के कौन से पार्ट में, अ, ये ऑफेंस फॉल करेगा, इस बात पे लड़ाई ही नहीं थी। 299 पे लड़ाई ही नहीं थी। लड़ाई देखिए किस बात पे थी, लड़ाई इस बात पे थी, लड़ाई इस बात पे थी कि ये 300 के फर्स्टली, सेकेंडली, थर्डली या फोर्थली किसमें फॉल करेगा, लड़ाई इस बात पर थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसमें जाने की जरूरत नहीं है। अब क्यों जरूरत नहीं है वो हल्का सा पॉइंट मैं आपको हल्का सा यहाँ पे बता दूँ। तो अभी हमने पढ़ा कि जो culpable homicide है, culpable homicide है, so culpable homicide and obviously not amounting to murder है। अगर culpable homicide not amounting to murder है तो उसकी जो पनिशमेंट है वो थ्री हंड्रेड, 304 में है, 304 में है, ठीक है। अगर आपका, अगर आपका ऑफेंस जो है 299 फर्स्टली या सेकेंडली में फॉल करता है तो आपकी सजा 304 पैरा 2 में है। लेकिन आपका ऑफेंस जो है वो 299 3 में, अ, सॉरी पैरा 1 और 2 में है, तो पार्ट पैरा 1 में है। और अगर आपका ऑफेंस 299 थर्डली में है तो आपका जो सजा है वो 304 पैरा 2 में है। यानी यहाँ पर हम गिल्टी इंटेंशन की बात कर रहे हैं और यहाँ पर हम गिल्टी नॉलेज की बात कर रहे हैं। यहाँ तक क्लियर है। लेकिन इसके अलावा भी देखिए एक सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे culpable homicide not amounting to murder हो सकता है, और वो कब है? जब आपका जो ऑफेंस है आपने मर्डर कर दिया हो। सो यू कमिटेड मर्डर, आपने जो है मर्डर कर दिया सेक्शन 300 में, लेकिन मर्डर करने के बाद आपको जो है सेक्शन 300 की कोई भी एक्सेप्शन में बेनिफिट मिल गया है। सो सेक्शन 300 में 5 एक्सेप्शंस हैं, 1 टू 5। सो आपको जो है सेक्शन 300 की किसी भी एक एक्सेप्शन में बेनिफिट मिल गया है तो भी आपका culpable homicide not amounting to murder होगा, तो भी आपका culpable homicide not amounting to murder होगा। अब देखिए इसकी पनिशमेंट कहाँ पर है। सेक्शन 304 में अगर हम जाएँ, देखिए this is a very beautiful judgment और आपको हल्का सा ध्यान देना पड़ेगा। सेक्शन 304 में जाएँ तो देखिए वो क्या कह रहा है, whoever, uh, commits culpable homicide not amounting to murder shall be punished if the intention. तो यहाँ पर कहीं पर भी 299 का रेफरेंस वो नहीं दे रहा है। सेक्शन 304 जो है वो सेक्शन 299 का रेफरेंस नहीं दे रहा है कि 299 की सजा 300 में 4 में है, नहीं, 304 में केवल 299 की सजा नहीं है, 304 में सेक्शन 300 की भी सजा है। तो अगर आपने मर्डर कर दिया है और उसके बाद आपने एक्सेप्शन ले ली है तो भी सजा 304 में ही है। Now this is the, uh, very fine point जो इसमें जो कई बार हम, uh, इसको ओवरलुक कर देते हैं। सो द पॉइंट इज कि अगर आपने 300 में, अब 300 में देखिए 4 क्लोज हैं, फर्स्टली, सेकेंडली, थर्डली और फोर्थली। सेक्शन 300 मर्डर में अब आपने मर्डर कर दिया है, यानी कि आपका 300 फर्स्टली, सेकेंडली, थर्डली या फोर्थली में पड़ गया है आपका केस, लेकिन उसके बाद आपको एक्सेप्शन मिल गई है, तो एक्सेप्शन जैसे ही मिल जाएगी आपका मर्डर जो है वो culpable homicide not amounting to murder में कन्वर्ट हो जाएगा। और आप लेकिन आपकी सजा कहाँ है, तो सजा देखने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि इंटेंशन की जरूरत है या नॉलेज की। तो सेक्शन 300 क्लोज 1, 2 और 3 तीनों में ही इंटेंशन का जिक्र है, तीनों में ही इंटेंशन का जिक्र है। तो आपकी जो पनिशमेंट है वो 304 पैरा 1 में फॉल करेगी, लेकिन 300 फोर्थली में नॉलेज का जिक्र है, तो आपकी पनिशमेंट 304 पैरा 2 में फॉल करेगी। अब देखिए जो च-, चार्ट या पिक्चर बनाई है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसको रेफर कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सेक्शंस हैं यहाँ पे, 299, 300, 304 तीनों को यूज़ किया गया है, अ, तो कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। पॉइंट सिर्फ इतना है कि इस केस के अंदर, इस प्रेजेंट केस में अपीलेंट्स की कंटेंशन क्या थी। अपीलेंट्स की कंटेंशन ये थी कि जज साहब जो हमारा केस है वो 300 थर्डली में फॉल नहीं कर रहा है, 300 फोर्थली में फॉल कर रहा है, और चूंकि 300 फोर्थली में फॉल कर रहा है और उसके बाद एक्सेप्शन नंबर 4 हमारे को मिल गई है, तो हमारे को पनिशमेंट 304 पैरा 2 में मिलनी चाहिए, यानी मैक्सिमम 10 साल, लाइफ इंप्रिजनमेंट नहीं। ये इनकी कंटेंशन थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, आपका तो केस 300 में फॉल ही नहीं कर रहा, आप 300 में जाने की जरूरत ही नहीं है, आपका केस तो 299 थर्डली में फॉल कर रहा है, केवल नॉलेज है, तो आपको जो सजा है वो 304 पैरा 2 में ही मिलेगी। तो कोर्ट ने जो है अपीलेंट को रिलीफ जरूर दे दिया, उनको, उनको, अम, जो भी रिलीफ मांगा था उन्होंने सजा कम करने का वो दे जरूर दिया, लेकिन उनकी उस कंटेंशन पे नहीं दिया जो वो कर रहे थे। वो, वो कह रहे थे कि हमारा सर केस तीन, तीन सौ, तीन सौ फोर्थली में, तीन सौ फोर, वो कहता है आपको 300 में जाने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि मर्डर तो प्रूव ही नहीं हुआ। ये एक normal culpable homicide not amounting to murder है जो 299 थर्डली में फॉल हो रहा है, और चूंकि ये 299 थर्डली में है और फर्स्टली और सेकेंडली में नहीं है, तो आपको पैरा 1 में 3404 की पनिशमेंट नहीं मिलेगी, आपको पनिशमेंट पैरा 2 में मिलेगी, राइट।
So that was it. It is a very beautiful judgment. आप इसको प्लीज पूरा पढ़िए। नॉलेज और इंटेंशन में जो डिफरेंस होता है उसके ऊपर ये बहुत अच्छी है। 299 और 300 में क्या डिफरेंस है उस पर ये बहुत अच्छी जजमेंट है। और 304 यानी कि पनिशमेंट की जब बात आती है, पैरा 1 और पैरा 2, कौन सी सिचुएशन में कौन सी पनिशमेंट लगेगी उस पर ये बहुत अच्छी जजमेंट है। ज़्यादा ब-, बड़ी जजमेंट नहीं है, साठ, पचास साठ पेजेस की जजमेंट है, प्लीज़ पढ़िए इसको, ठीक है। So that was, uh, it for today. Uh, उसके अलावा मुझे आपको दो इन्फॉर्मेशन देनी है। First information is that you can connect with me on, uh, Telegram. आप जो है टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं द प्रवीण कुमार। हमारे दो ग्रुप्स हैं, आप दोनों ज्वाइन करिए, द प्रवीण कुमार, राइट। दूसरा ये है कि StudyIQ Judiciary का थर्ड लाइव फाउंडेशन बैच। सो अगर आपको Judiciary की तैयारी करनी है, StudyIQ Judiciary से पढ़ना है, तो आप जो है थर्ड लाइव फाउंडेशन बैच में एनरोल करा सकते हैं, जो हमारा थर्टी फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट होगा। थर्टी फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट होगा। सो लास्ट वीक बचा है, गेट योर सेल्फ एनरोल्ड। और अगर आपको, अ, देखिए हमारे जो कोर्स है StudyIQ Judiciary पे, Judiciary का जो कोर्स है ऑनलाइन कोर्स, अ, लाइव फाउंडेशन बैच का, उसकी फीस है चालीस हज़ार रुपये। लेकिन, लेकिन आप जो है, आप अगर मेरा कोड लगाएं which is P R live, which is P R L I V E, P R live अगर कोड लगाएंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप जो है ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन में ये कोर्स में एनरोल करा सकते हैं, right. So hope to use, hope to see you on thirty first. Thirty first से आपकी क्लासेस स्टार्ट है। And all the best, have a very nice day, thank you.